हलो लो एव्रिवर्ण तो आज में आपके ये ऐसे कीचर के इंट टिप्स एंट टिप्स लेख रहे हूँ हो जो शायद आप तो किसी वीडियो को देखने के बाद वीडियो अच्छी लगनत कि ने जादा से जादा लोगों तक्तों जाएं ताकि पुले वी इन टिप्स के बारे में पता चले चले वीडियो पर शुरू करते हैं घर में जब भी पाइनेफल आते हैं उसे कट करना बड़ा ही सरगर का काम लगता है लेकिन आज मैं आपको बहुत आसान तरीके से इसे कट करने का तरीका बताऊंगी जो कि विंडो में ये कट हो जाएगा और इसे काटने की आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब हमें यहां सबसे नकीनपिन की ऊपर निकाल देना है और अब आपको स्लीक करने की पड़ेगी तो यहां पर सारे slices हमें कर लिए हैं और एक पीस के लिए लेकर इसे हमें काटना है इक शार की जिसकोले कटोरी या फिर ग्लास या कोई डखकर से इसके उपर का जो hard area है जो hard skin है वो भी निकल जाएगी साथ इसके बर जो भी काटे हैं वो भी निकल जाएगी जोट पोंग अच्छे से मुथी सुनदर round shape में इसके pieces कट हो जाएगी जैसे बाजार में जो can में आते लिपाएने को ऐसे हमें लगेगी अब देखे पीच का जो part है उसे भी हमें निकालना है तो इसके लिए आपको कट करना है तो देखें यह बहुत आसानी से लिए कि अपको क्यार करते हैं तो कई बार हम प्रेट की ऐसे recipes बनाते हैं जिसमें प्रेट के किनारे हमें निकालने पड़ते हैं और इनी प्रेट के किनारों पस्टेखने की जगा आप कई जगा इस्तुमाल कर सकते हैं इसे कि मै आपको एक टिकूला आँगी कि जैसे कि आप घर पर बहुत आसानी से ब्रेट क्रम बना सकते हैं जिसे कि नाश्ता करारा बनानी में ब्रॉह होती है और जो ब्रेट की किनारे बच करें हो तो कि आपको कोई एक स्नैक्स बदागी यहां पर मेने लिया है पकोड़े का बैटर जी हां यहां पर पकोड़े में जूबी चीज़े हम डालते हो सारी चीज़े में डाली है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब हमें इसमें डालना है गर्मा गर्म बनानी हो इसमें आपको डालना है गर्मा गर्म बनानी हो इसमें आपको डालना है गर्मा गर्म बन अब यह जो ब्रेट की किड़ा रहे हैं इसे दीव करके हमें गर्मा गरम सेल में डाला है जिस प्राइटर में के लिए यह एक बिल्क नाश्का बन जाएगा जिसे आप ब्रेट को तोड़ा स्टिक बिखाए सकते हैं और इसमें आपको प्यास का सारी जो मसालू करें तेस्ट धृत कर द्रीक कर लिया है यह बहुत तो उसके लगता है दोसको नाश्का और इसे में आप बबने करका दो चाहित है रहे हैं और जैसे ही एक गवाईल होने लगता है वो ब्रेक्ट हो जाता है इससे चाएख अर बानी में निकल आती है इसे पानी में अलग सा होने होने लगता है और वो पूरा भगोने से बाहर निकल कर पिचन स्लैब यह जो हमारा गैस्ट्रोफ होता है वो बंदा कर देता है तो मुझे बताईए आपके साथ ऐसा हुआ है या नहीं कमेंट में ज़रू बताईए ला ऐसा नम हो इसके लिए आपको पर नहीं के थी तो पहले आपको एक को बॉल कर निकले रखना है और साथ ही पानी में डालना है विनेकर डालने से जो एक ही यह आपसमें कर प्रहेंगे नहीं जहीं आप इसे आइप गेंपर भी बॉल करेंगे तब यह अच्छे से बॉल होंगे तो आज मैं आपको एक कट करने के इसे पहतरी प्रेक दिखाऊंगी बहुत बार हम चाकु से जब अटे को काटते हैं तो आज मैं आपको ऐसा तरीका दिखाऊंगी इसे एक की बहुत अच्छा इसे कटी हो जाएगी तो यहां पर आपको लेना है अटा और इसे काटना है यहां आपको एक साफ वाइड ट्रेट लेना है बीच में रखकर आपको बस खीच लेना है इसे यह बहुत अच्छी तरीकी से पर्ट हो जाएगा बहुत एवन यह इसके दोनों पीसे से कुंगे और जो अंदर का एग योग है वो भी इसने पर्फेक्ट लिक पट हुआ है मैं आपको दो मों के डिफरेंस दिखाती हूँ यह हमने चाको से काटा था और यह हमने स्ट्रेट से काटा है अब करेंको तो चाको से काटा था जाता है कि जिने नहीं आता है यह उनके लिए ट्रिक है तो एक को बॉइल करने का अजना को एक बूपल इसन तरीका बताज़ी हूँ उसके की एक बहुत ही जल्दी फटा फट बॉइल हो जाएंगे तो यहाँ पर आपको लेना है एक कुपर इसमे डालना की पानी और पानी के अंडर डालेंगे हम यह X जी हाँ आज हम प्रेशर कुपर के अंडर X पो बॉइल करेंगे और मज़े की बात यह है कि इसके अंदर आप एक साथ आठ से दस या दस से बार अंडे भी उबाल सकते हैं बहुती कम समय में अंडे उबल जाते हैं और यह तूर्टेने की ही नाटिये पुगाई कोई है आपको इसके लीड लगाना है और इसके फ्रेशर आने तक इसके विजल आने तक आपको इसके लगाना है बहुत ही कम समय में यह एक कुबल जाते ही एक बाद सा जहां तक अगर आप जादा आपने हुगा देने तो फ्लेशर आने तक यह हलका फ्लेशर आने के बाद गयास को ओफ करते और इसी गरम पानी में भी छोड़े इसे एक बहुत ही अच्छे से बॉल हो जाएंगे और आपकी गयास को बहुत बहुत यूनिक और बहुत अच्छी ट्रिक्स है अजमा कर रखिए तो इस तरीके की बाद को साफ करना बड़ा ही मुश्मिक का काम हो जाजा है इसके अंदर नहीं स्कुरफ जापाता है और नहीं हाटों की उलिया इसके इस पीछ सफाई अच्छे से हो पाए इसके लिए आपको नहीं पर कैस को ओन कर लेना है और इसके ओपर रखेंगे हम फूर रश्चों लिए कर दें वहीवाला इसे हलका हलका गरम कर लेना है जादा गरम ना करे वरना यह मेल्ट हो जाएगा जैसे हलका गरम होगा हमें इस कर टा रहने के सक भी मूर है आप देख सकते ही यह गोगोथी बढ़िया से साफुचकी है गोगोथी अच्छे क्रिखे इस्तमाल करके लिखेगा तो आलू पराइटी बनाते वर अगर आलू ज्यादा सोफ खोज़र उसमें ज्यादा मौश्चर आजए तो टेंशन लेगी कि कोई बात नियुक्ता चैलेशन भी है हमारे पास उसमें डालिए कोहे का पाउडर की को आपको राय पीस लेना है और उसे मिला लेना है इसे आलू क जितना भी मौश्चर है वो फोहे का पाउडर जिसका हम प्राइस प्लेक्स पिते दे इसका पाउडर उसे सोफ कर लेगा और तो आपका आलू का मिश्रण में से आलू का जो मिश्रण है वो बाहर नहीं आएगा पराठी से और आपकी पराठी बहुत ही फुले-फुले बने अगर आपको इसका फुल वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं तो आज की यह सभी ट्रिक्स आपको कैसे लगे हमें जरूर बताइएगा अच्छी लगी हो तो इससे ज़्यादर से ज़्यादर शेयर जरूर कर लेगा